पपा को लेने घर आई लेकर जाने के लिए यहां आई हैं आप लेकर जा रहे हैं इस बार भी 11 दिन के लिए लेकर जा रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल हम तब 55 से 11 दिन के लिए ही लेकर आते हैं इसकी रियल परमपरा यही है कि पपा को 11 दिन के लिए ही लाया जाता है बट फिर आज के टाइम पे लोगों के पास समय कम होता है इस वजे से वो जितनी भक्ति कर सकते हैं वो कर लेते हैं तो इस बार क्या थीम रखा है आपने घर में किस कैसा डेकॉर कराया है क्योंकि पिछले साल पूरा फूलों से डेकॉरेशन की थी इस बार भी पूरे फ्लावर से डेकॉरेशन किया है तो मेरे बापा इतने सुन्दर लग रहे है मुझे ऐसे लग रहा है कि सोना चांदी जो बापा की है मुझ पर भी आनी चाहिए बिल्कुल लेकिन अपने अपको खाने पिने से कितना रोक पाती है तो मीथा मोदाक यह सब खाया जाता है पापा को जो प्रशाद करते हैं पूरा रात को मेरी जिम्मेदारी है पूरा फ्रशाद खतम करने की तो इस बार कौन-कौन आने वाला है घर पे और विगन हरता से क्या प्रे करने वाली है विगन कौन से हरता बहुत सारे फ्रेंग्स आएंगे फैमिली तो है हमारे साथ रही बात विगना सबसे बड़ा विगना मेरे दुश्वन खतम हो गए है फाइनली मेरी हमारे पूरे परिवार में किसी तरह की कोई बिमारिया ना हो और बस बापा का हाथ हमेशा हमारे सर पर हो बिल्कुल मेरा अगला सवाल वही था कि पिछले साल तो अब बपा को घर लेकर गई थी लेकिन थोड़े बहुत जो दुश्मन थे उनकी अज़े से कुछ नेगेटिविटी आती थी यह सब इस साल नहीं है कितना फ्री माइंड के तोर पर कैसा फ्री बहुत बहुत अच्छ बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि लाइफ में कोई भी टॉक्सिक पीपल नहीं है और अब सिर्फ बापा की भुक्ति करनी है बापा को टाइम देना है पूरे एक साल के बार बापा वापस आये है किसी से कोई जगणा नहीं सिर्फ प्यार प्यार और प्यार विक बॉस एटीन शुरू होने वाला विग नःता से प्रे करेंगी कि इस पर विक बॉस एटीन में एंट्री मिल जाएंग तो मुझे विक बॉस में क्या मुझे तो स्वार्थ में वह एंट्री मिल जाएंग जो बबब चाहेंगों यह गणपद्य बापा more यांगल बॉर